Hello guys, welcome back to my channel. So आज मैंने यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग सा बनाने के लिए दो कपड़े के पीस ले लिए हैं, जिसकी लंबाई है सोलह और पौड़ाई है पंद्रह। अभी हम एक 21 इंच लंबाई वाली स्ट्रिप कट कर लेंगे और उसे कुछ इस तरह से फोल्ड कर स्ट्रिप बना लेंगे। यहाँ पे मैंने ऐसी दो स्ट्रिप बना ली है। अभी हमें इस स्ट्रिप को कपड़े के ऊपर कुछ इस तरह से रख कर सिलाई करनी है और ऊपर से फोल्ड कर देना है। यहाँ पे मैंने दोनों कपड़े के ऊपर स्ट्रिप जॉइंट कर दी है। फिर हमें एक दूसरा कपड़ा लेना है जो 11 बाय 11 का है। अभी हम इसे बीच में से इस तरह कट कर देंगे। फिर हमें इस तरफ से तीन इंच का नाप लेकर इसे फोल्ड कर देना है और इस तरह से भी हम तीन इंच का नाप लेकर फोल्ड कर देंगे। फिर नीचे की तरफ हम कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे और सिलाई कर देंगे। आपको दोनों में ऐसे ही कर देना है। और यहाँ पे हमारे ये छोटे दोनों कपड़े बनकर रेडी है। अभी हमें बड़े कपड़े के ऊपर ये दोनों कपड़े उल्टी तरफ से रखने हैं। अभी उसके ऊपर हम दूसरा कपड़ा रखेंगे और चारों तरफ से सिलाई कर देंगे। यहाँ पे मैंने सिलाई कर ली है। अभी हम इसे सीधा कर देंगे। ये हमारा बैग बनकर रेडी है, जो फोल्ड भी हो सकता है। अगर आपको कहीं भी जाना है तो आप फोल्ड करके इसे ले जा सकते हैं। देखिए, आप इस तरह से फोल्ड कर कर रख सकते हैं। और यहाँ पे आप ऊपर की तरफ डोरी डाल सकते हैं या फिर जिप लगा सकते हैं। है ना, ये बहुत ही यूज़फुल चीज़। Thank you guys for watching. Like, share and subscribe.